लखीमपुर खीरी जिले में उस वक्त कोहराम मच गया जब शौच को गए एक मासूम को तेंदुए ने हमला कर मौत के घाट उतार दिया, जिसकी जानकारी मिलते ही ग्रामीणों में दहशत छा गई। वहीं ग्रामीणों के द्वारा शोर मचाने पर तेंदुआ मासूम के शव को छोड़कर जंगल में भाग गया। दरअसल ताज़ा मामला लखीमपुर खीरी जिले के दुधवा टाइगर रिजर्व के धौराहरा रेंज का बताया जा रहा है, जहां पर जनपद लखीमपुर के ईसाई नगर थाना क्षेत्र के गांव बेलागढ़ी के मजरा गुजारा पूर्वा में मंगलवार की दोपहर अंकित कुमार उम्र 11 वर्ष पुत्र जगदीश प्रसाद गौतम शौच करने खेत गया हुआ था। गांव से करीब 200 मीटर की दूरी पर स्थित खेत में पहले ही शिकार की घात में बैठे हिंसक तेंदुए ने बालक पर हमला कर दिया। ग्रामीणों ने बताया कि सड़क किनारे ही एक गन्ने के खेत में बालक को खा रहे तेंदुए को देखकर उधर से निकल रहे ग्रामीणों ने शोर मचाया। तब जाकर तेंदुए ने मासूम बच्चे का अधखाया शव छोड़ा, जिसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने शव का पंचनामा भरकर शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वह इसकी जानकारी मिलने पर मौके पर वन विभाग की टीम भी पहुंच गई और तेंदुए को पकड़ने के लिए कमिंग करना शुरू कर दिया है और जगह-जगह पिंजरे भी लगा दिए हैं। वहीं फील्ड डायरेक्टर संजय पाठक की माने तो यदि इस तरह से ये तेंदुआ नहीं पकड़ा जाएगा तो उसे ट्रैंकुलाइजर कर पकड़ा जाएगा, जिससे कि ऐसा हादसा दोबारा ना हो सके।
हाँ, घटना संज्ञान में लाया गया, हमारा धौरा रेंज के अंतर्गत है क्षेत्र, वहीं से। और आप, आपने देखा हो कि वहाँ पे पिंजरे लगाए गए हैं ताकि तेंदुआ उसमें गिरफ्त में आ जाए। तो वैसी दशा में यदि आता है तो फिर उसको अन्यत्र छोड़ा जाएगा, लेकिन यदि हमको उसमें सफलता नहीं मिल पाती है तो ऐसे में वन विभाग की टीम लगी हुई है हमारे साथ, जो सहयोग कर रही है। अभी डब्ल्यू टी आई की भी टीम है वहाँ पे। तो यदि नहीं हो पाता तो उस दशा में फिर हम लोग उसको फिर से निश्चेतन करने का, ट्रैंक्विलाइज करने का भी प्रयास करेंगे और फिर वहाँ से यथाशीघ्र उसको दूसरे अन्यत्र छोड़ने की कार्रवाई होगी।
लखीमपुर खीरी से फारूक हुसैन की रिपोर्ट।